हेलो स्टुडेंट्स आज की क्लास में हम लोग कुछ मुल्टिपल चॉइस को संद या इंग सी क्यूज को देखने वाले हैं क्या करें मार्ट दक करेक्ट अल्टरेंटिव इन इच और फॉलुग चलिए इसका फॉर्स नमर देखते हैं करें इफ टैन एक्स एक्स माइनस वन पास दिया है तो इसके हल पसे हम लोग निकाते हैं तो हम लोग लिख सकते हैं यह एक्स माइनस का 1 by x का whole square ऐसा कर सकते हैं ना चलिए अब इसके बाद देखते हैं यहां हो जाएगा आपका say square x equal to 1 plus इसको हम लोग एक काम करते हैं यहाँ पर a minus b के whole square पर तोड़ देते हैं तो x square minus 2 into में x into में 1 by 4x into में 1 by 4x हो गया और plus में आ जाएगा 1 by 4x का whole square चलिए देखते हैं say square x equal to में हो जाएगा 1 plus x square minus यहां देखिए क्या होगा इससे x x कर जाएगा 2 से इसको कर देगे दो बारे में तो 1 by 2 और plus में 1 by 4x का whole square चलिए अब आगे solve करते हैं say square x equal to में x square minus और इसमें से घटा लेंगे एक में से एक बटा दो क्या प्लस का एक बटा दो आजाएगा और plus में 1 by 4x का square यहां हो जाएगा आपका say square x equal to x square और आपका हो जाएगा plus 2 into में x into में 1 by 4x और plus में 1 by 4x का whole square तो चलिए अब यहां से क्या हो जाएगा say square x equal to में x plus 1 by 4x का whole square square जाएगा root में और plus minus भी लगेगा यानिकि sec x का value plus minus root धर जागा ना square से तो आज जाएगा plus minus x plus 1 by 4x हमें क्या निकालना है? हमें निकालना है value sec x minus 10x का तो sec x minus का 10x तो sec x का value ये plus वाले एक बढ़ लेते हैं x plus 1 by 4x और minus 10x का value जो उपर है x minus का 1 by 4x x minus का 1 by 4x तो यहां हो जाएगा आपका x plus 1 by 4x minus का x plus का 1 by 4x यहां से कट जाएगा आ जाएगा 2 by 4x कट जाएगा यहां 1 और यहां 2 यानिकी हो जाएगा 1 by 2x तो यह 1 by 2x आ गया अगर हम लों फिर दूसरा कैस लेने से x minus 10x के लिए हम इसमें से minus वाला ले लेते हैं बर minus का x plus का 1 by 10x फिर minus 10x के value x minus 1 by 10x तो यहां हो जाएगा आपका minus x minus का 1 by 4x minus का x plus का 1 by 4x इससे एकट जाएगा minus का 2x हो जाएगा तो minus का 2x और 1 by 2x इसका एंसर आ रहा है next question next question